Hello students, good morning and welcome back to my channel. This is Priyanka. This video is related to CTET and other competitive examinations. अगर आप सीटेट की या फिर कोई भी competitive examinations की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे studysqueeze चैनल से आप ज़रूर जुड़िए, क्योंकि यहाँ पे मैं डायरेक्ट आपको ncert book कवर करा रही हूँ जो कोई भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी फ़िलहाल जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ये मैं ncert book class-7 की geography स्टार्ट कर चुकी हूँ। आज का हमारा ये दूसरा चैप्टर होगा और क्लास 6 की मैं साइंस और सोशल साइंस ऑलरेडी कंप्लीट करा चुकी हूँ। अभी तक आपने मेरे टोटल वीडियोस आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाइए, टोटल वीडियोस आपको मिल जाएंगे। साथ में सीटेट पेपर 1 की भी मैं 3 टू 5 ऑल सब्जेक्ट आपको कवर करा चुकी हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं यही बोलूँगी, वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर ज़रूर किया कीजिए। चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिएगा। तो देखिए ये है लेसन 2 और ये इस लेसन का जो नाम है वो है हमारी पृथ्वी के अंदर, यानी पृथ्वी के अंदर कौन-कौन से भाग हैं इस चैप्टर के दौरान हम लोग समझेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारी पृथ्वी एक गतिशील ग्रह है। इसके अंदर एवं बाहर निरंतर परिवर्तन होता रहता है, यानी अंदर भी होती है और बाहर भी होती है। क्या आपने कभी सोचा है कि पृथ्वी के आंतरिक भाग में क्या है, पृथ्वी किन पदार्थों से बनी है? अब यहाँ पे जो ये दिख रहे हैं फिगर, ये इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। स्क्रीनशॉट इसलिए मैं लेने के लिए बोलती हूँ कि आप अगर सीटेट के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको एक एक पॉइंट को नोट करके लेके चलना पड़ेगा, इसलिए क्योंकि बहुत डीपली पूछता है सीटेट और इसी में जो स्टूडेंट है कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये तो बुक में था ही नहीं, आखिर पूछा कहाँ से। तो इसको आप देखिए, यहाँ पे मेटल आंतरिक क्रोड के बारे में दिखाया गया है। मेटल को यहाँ पे समझाया गया है, ये मेटल है जो येलो कलर की भाग है, इसमें क्रोड मेटल, सीमा और बाह्य क्रोड दोनों दिखाई गई है। पपटी जो ऊपरी की भाग होती है पृथ्वी को हम लोग पपटी बोलते हैं, स्थल मंडल भी दिखाया गया है। अब हम लोग जान लेते हैं इसके बारे में। पृथ्वी का आंतरिक भाग एक प्याज की तरह पृथ्वी भी एक के ऊपर एक सकेंद्रीय परतों से बनी है। पृथ्वी की सतह की सबसे ऊपरी परत को पपटी कहते हैं। ठीक है, मैं यहाँ पे आपको दिखा दी थी पहले ही। यह सबसे पतली परत होती है। यह महाद्वीपीय संहति में 35 किलोमीटर एवं समुद्री सतह में केवल 5 किलोमीटर तक है। नोट डाउन कीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। महाद्वीपीय संहति मुख्य रूप से सिलिका एवं एल्यूमिनियम जैसे खनिजों से बनी है, इसलिए इसे सीएल यानी सी से सिलिका तथा एल से एल्यूमिनियम कहा जाता है। इंपॉर्टेंट है, स्क्रीनशॉट लेके नोट डाउन करते जाइएगा।
महासागर की पपटी मुख्यतः सिलिका एवं मैग्नीशियम की बनी है, इसलिए इसे सी में यानी सी से सिलिका और मैं से मैग्नीशियम कहा जाता है। पपटी के ठीक नीचे मेटल होता है जो 2900 किलोमीटर की गहराई तक फैला होता है। इसकी सबसे आंतरिक परत क्रोड है। तो यहाँ पे देख रहे हैं मेटल भी दिखाया गया येलो कलर की, और क्रोड भी यहाँ पे दिखाया गया है, जिसकी त्रिज्या लगभग 3500 किलोमीटर है। यह मुख्यतः निकल और लोहे की बनी होती है तथा इसे नीफे यानी नी से निकिल और फे से फेरस कहते हैं। केंद्रीय कोड का तापमान एवं दाब काफी उच्च होता है। अब साइड में जितने आप ये सब देख रहे हैं, मैं इस सबको स्किप करते जाऊंगी, इसके बारे में मैं लास्ट में बात करूंगी। सबसे पहले हम लोग चैप्टर को टोटल पढ़ लेते हैं। शैल एवं खनिज। पृथ्वी की पपटी अनेक प्रकार के शैलों से बनी है, ये भी नोट डाउन कीजिएगा। पृथ्वी की पपटी बनाने वाले खनिज पदार्थ के किसी भी प्राकृतिक पिंड को शैल कहते हैं। शैल विभिन्न रंग, आकार एवं गठन की हो सकती है। मुख्य रूप से शैल तीन प्रकार के होते हैं, नोट डाउन कीजिएगा। आग्नेय जैसे इग्नियस भी कहते हैं शैल, अवसादी शैल जिसे सेडिमेंट्री भी कहते हैं, और कायांतरिक शैल यानी मेटामॉर्फिक शैल। द्रवित मैग्मा ठंडा होकर ठोस हो जाता है। द्रवित जो मैग्मा होता है वो ठंडा जब हो जाता है तो वो ठोस हो जाता है, कठोर हो जाता है। इस प्रकार बने शैल को आग्नेय शैल कहते हैं, इसे प्राथमिक शैल भी कहते हैं। तो हमारा प्राथमिक शैल कौन सा है? तो आग्नेय शैल, इसको नोट डाउन कीजिएगा। आग्नेय शैल दो प्रकार की होती है, अंतर्भेदी शैल और बहिर्भेदी शैल। क्या आप ज्वालामुखी से निकलने वाले लावा की कल्पना कर सकते हैं? वास्तव में आग की तरह लाल द्रवित मैग्मा ही लावा है जो पृथ्वी के आंतरिक भाग से निकलकर सतह पे आता है। जब द्रवित लावा पृथ्वी की सतह पर आता है तो वह तेजी से ठंडा होकर ठोस बन जाता है। पृथ्वी पर इस प्रकार से बने शैल को बहिर्भेदी बहिर्भेदी आग्नेय शैल कहते हैं। इसकी संरचना बहुत महीन दानों वाले होती है। उदाहरण के लिए बोसाल्ट, ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे बोसाल्ट यहाँ पे दिखाया गया है। आगे यहाँ पे दक्कन पठार बोसाल्ट शैलों से बना है, इसको भी नोट डाउन कीजिएगा, एक एक लाइन यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। द्रवित मैग्मा कभी-कभी भूपट्टी के अंदर गहराई में ठंडा हो जाता है। इस प्रकार बने ठोस शैलों को अंतर्भेदी आग्नेय शैल कहते हैं। धीरे धीरे ठंडा होने के कारण ये बड़े दोनों का रूप ले लेते हैं। ग्रेनाइट ऐसे ही शैल का एक उदाहरण है। लेई मसालों तथा दानों का चूर्ण बनाने के लिए जिन अपघर्षण पदार्थों का उपयोग होता है वे ग्रेनाइट से बने होते हैं। शैल लुढ़क कर, चटक कर एवं एक दूसरे से टकराकर छोटे-छोटे टुकड़ों में टूट जाती है। इन छोटे कणों को अवसाद कहते हैं। जो शैल आपस में टकराकर या लुढ़क कर या चटक कर छोटे-छोटे कण में बदल जाते हैं उसे अवसाद कहते हैं। नोट डाउन कीजिएगा। ये अवसाद हवा, जल आदि के द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाकर जमा कर दिए जाते हैं। ये अदृश्य अवसाद दबकर एवं कठोर होकर शैल की परत बनाते हैं। इस प्रकार की शैलों को अवसादी शैल कहते हैं। उदाहरण के लिए बलुआ पत्थर रेत के दाने से बनता है। इस शैल में पौधा, जानवरों एवं अन्य सूक्ष्म जीवाणु जो कभी इन शैलों पर रहते हैं के जीवाश्म भी हो सकते हैं। आग्नेय शैल एवं अवसादी शैल उच्च ताप एवं दाब के कारण कायांतरित शैल में बदल जाते हैं। उदाहरण के लिए चिकनी मिट्टी स्लेट में एवं चूना पत्थर संगमरमर में परावर्तित हो जाता है। तो आप लोग समझ गए होंगे अवसादी शैल अवसाद किसे कहते हैं और अवसादी शैल किसे कहते हैं और जीवाश्म किसे कहते हैं। अब आती हूँ मैं यहाँ पे। शैल हमारे लिए बहुत उपयोगी है। कठोर शैलों का उपयोग सड़क, घर एवं इमारत बनाने के लिए किया जाता है। आप पत्थरों का उपयोग कई खेलों में करते हैं। उदाहरण के लिए सात पत्थर जिसे पिट्ठू कहते हैं, ये भी नोट डाउन कीजिएगा सीटेट वाले। खास तौर पे मैं आप लोगों को बोल रही हूँ, सात पत्थर पिट्ठू गेम के नाम से जानते हैं। चिपी डड्डी जिसे स्टापू एवं किटकिट के नाम से भी जानते हैं। ये सब नाम भी दे के क्वेश्चंस आ सकते हैं सीटेट में कि कौन सा एक खेल नहीं है, ठीक है। पांच पत्थर जिसे गिट्टी कहते हैं। आप अपने दादा दादी, माता पिता, पड़ोसियों आदि से पूछकर कुछ अन्य खेलों की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आप कुछ करके सीखे, ये इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन इंपॉर्टेंट हमारे लिए यहाँ पे बनता है। लाल किला लाल बलुआ पत्थर से बना है एवं ताजमहल जो है वो सफेद संगमरमर से बना है। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि किन्हीं निश्चित दशाओं में एक प्रकार की शैल चक्रीय तरीके से एक दूसरे में परावर्तित होती है, यानी वो रिपीट होते रहते हैं, गोल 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 रिसाइकिल होते रहते हैं। एक शैल दूसरे शैल में परावर्तित होने की इस प्रक्रिया को शैल चक्र कहते हैं। आप जानते हैं कि द्रवित मैग्मा ठंडा होकर ठोस आग्नेय शैल बन जाता है। ये आग्नेय शैल छोटे-छोटे टुकड़ों में टूटकर एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित होकर अवसादी शैल का निर्माण करते हैं। ताप एवं दाब के कारण ये आग्नेय एवं अवसादी शैल कायांतरित शैल में बदल जाते हैं।
अत्यधिक ताप एवं दाब के कारण कायांतरित शैल पुनः पिघलकर द्रवित मैग्मा बन जाते हैं। यह द्रवित मैग्मा पुनः ठंडा होकर ठोस आग्नेय शैल में परावर्तित होता है। तो अब यहाँ पे आप लोग जो रिसाइकल होती है यहाँ पे फिगर के दौरान दिखाया गया, आप देख लो। जैसे अवसाद को मैं लेती हूँ अगर, तो अवसाद पिघल के अवसादी शैल का निर्माण करता है। अवसादी जब शैल बनता है तो वो कायांतरित शैल बन जाता है। कायांतरित शैल कैसे बनते हैं? ताप एवं दाब के कारण। फिर ये बदल जाते हैं मैग्मा में, और मैग्मा से फिर ये जब वो ठंडा होके और जब वो कुछ कठोर पदार्थ बन जाता है तो ये आग्नेय शैल का रूप ले लेता है। इसको स्क्रीनशॉट लेके आप लोग बना सकते हो, सबको स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा, यहाँ पे एक एक चीज इंपॉर्टेंट है। अब लास्ट हम लोग यहाँ पे पढ़ लेते हैं, शैल विभिन्न खनिजों से बनी होती है। खनिज प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले पदार्थ हैं, नोट डाउन कीजिएगा, जिसका निश्चित भौतिक गुणधर्म एवं निश्चित रासायनिक मिश्रण होता है। खनिज मानव जाति के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। कुछ का उपयोग ईंधन की तरह होता है, जैसे कोयला, प्राकृतिक गैस या पेट्रोलियम। इनका उपयोग उद्योगों, औषधि एवं उर्वरक में भी होता है, जैसे लोहा, एल्यूमिनियम, सोना, यूरेनियम इत्यादि। ठीक है, तो अब मैं आप इसको भी स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा। मैं हर एक चैप्टर में आप लोग से बोलती हूँ कि इसको जरूर कीजिएगा, आप लोग देख के ऐसी आंसर देना है, ज्यादा ये मेहनत नहीं करना है इसमें, और इसको जरूर कीजिएगा। टिक मार्क वगैरह जो है इसको कीजिएगा, इसलिए कि ये एक तरफ से मान के चलिए रिकॉल है, इससे क्वेश्चंस भी बनते हैं। और अगर आप इस चैप्टर को पढ़ने के दौरान जिस चीज़ पे ध्यान नहीं दिए होंगे उसको भी अगर क्वेश्चन यहाँ पे कर दिया गया है तो आपको वो करना मजबूरी हो जाता है। तो ये आओ कुछ करके सीखें, इंपॉर्टेंट नहीं है। अब मैं जो आज आ रही हूँ, जो यहाँ पे स्किप की थी पहले यहाँ पे, ठीक है, तो मैं ले लेती हूँ यहाँ से। क्या आप जानते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, सबको कर लीजिएगा। पृथ्वी के आयतन का केवल एक प्रतिशत हिस्सा ही प्रॉपर्टी है। पृथ्वी का जितना आयतन है उसका एक प्रतिशत ही प्रॉपर्टी है। चौरासी प्रतिशत मेटल एवं पंद्रह प्रतिशत हिस्सा क्रूड है। इसको नोट डाउन कीजिएगा, सीटेट में आ सकता है, कोई भी एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। पृथ्वी की त्रिज्या 6371 किलोमीटर है। स्क्रीनशॉट अभी लेते जाइएगा, ओके। शब्द की उत्पत्ति इग्नियस, लैटिन शब्द इग्नस जिसका अर्थ है अग्नि। सेंडिमेंट्री का अर्थ है लैटिन शब्द सेंडिमेटम से लिया गया है जिसका अर्थ है स्थिर। मेटामॉर्फिक का ये ग्रीक शब्द है, इसका अर्थ है मेटामॉर्फोस जिसका अर्थ है रूप, रूप परिवर्तन। अब, अब आते हैं जीवाश्म पे, ठीक है। शैलों की परतों में दबे मृत पौधे, जितने मृत पौधे हैं एवं जंतुओं के अवशेषों को जीवाश्म कहते हैं। जितने जानवर की हड्डियां वगैरह हो जाती हैं या फिर मृत पौधे होते हैं, वे सब मिलके एक जीवाश्म तैयार हो जाते हैं। ठीक है, अब कायांतरित शैल में परिवर्तन अवसादी शैल को यहाँ पे दिखाया गया है। अब आती हूँ मैं ऊपर, इसको मैं बोली थी आपको, अब क्या आप जानते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है। विश्व की सबसे गहरी खान दक्षिण अफ्रीका में है, नोट डाउन कीजिएगा, तथा इसकी गहराई लगभग चार किलोमीटर है। तेल की खोज में इंजीनियर छह किलोमीटर तक गहराई तक खोद चुके हैं, यानी छह किलोमीटर अंदर तक वे लोग जा चुके हैं। पृथ्वी के केंद्र तक पहुंचने के लिए जो बिल्कुल असंभव है। ओके, आपको समुद्र की सतह पर 6000 किलोमीटर गहराई तक खोदना होगा। इंजीनियर सिर्फ कहाँ तक गए हैं? 6 किलोमीटर तक। यहाँ पे बात की गई है 6000 किलोमीटर अंदर जाने की। अब देखिए महाद्वीप पपटी एवं महासागरीय पपटी को यहाँ पे दर्शाया गया है। महाद्वीप पपटी यहाँ पे देख सकते हैं, ये महाद्वीप को दिखाया गया है, महासागर को दिखाया गया, महासागरीय पपटी को यहाँ पे दर्शाया गया है। तो ये था आज का चैप्टर जो हो गया है यहीं पे समाप्त। वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर ज़रूर किया कीजिए और अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए। मैं रिक्वेस्ट करती हूँ आप सभी से, वीडियो पसंद आता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। तो चलिए मिलती हूँ नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।